Hello everyone, welcome back to my channel. तो यहाँ पे हम देखेंगे हमें 21 July के The Hindu में क्या-क्या पढ़ना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमारा आप ये देख लो, editorial वाले पेज पे ऐसा कुछ नहीं है, इसमें रेसलर केस की बात की गई है और इसमें डेटा प्रोटेक्शन लॉ जो कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आपको याद होगा। और फिर हम नेक्स्ट आ जाएंगे टेक्स्ट एंड कॉन्टेस्ट में, देखते हैं आज हमारा क्या है पढ़ने के लिए। तो इसमें है why is Kerch bridge attack significant. तो ये देखो, जब पर्टिकुलर इस तरीके के क्वेश्चंस, मतलब इस तरीके का आर्टिकल आता है तो प्लेसेस से रिलेटेड आता है, ठीक है। प्लेसेस इन न्यूज़ आपको पता है, एक, अ, मतलब उसमें क्या होता है, प्लेसेस इन न्यूज़ हमेशा आता है यूपीएससी में, ये आप सबको पता है, पीवाईक्यू सबने देखे होंगे। तो इसमें क्या बात की जा रही है, जो ये ब्रिज है विच लिंक, ये लिंक कर रही है रशिया मेनलैंड को क्रीमियन पेनिनसुला, कहाँ पे, ब्लैक सी में, ठीक है। तो ये जो ब्रिज है वो लिंक कर रही है रशिया और क्रीमियन के पेनिनसुला को, कहाँ पे, ब्लैक सी पे। Came under attack last week, तो उसमें अटैक हुआ last week. Water borne drone struck the sole bridge. अब इसमें क्या कहा जा रहा है, Ukraine has not taken responsibility for the attack but its security service SBU has said detail of what happened to the bridge will be revealed after Ukraine has won the war. Bridge is important to Russia, और ये जो ब्रिज है वो इम्पॉर्टेंट है रशिया के लिए, किस चीज़ के लिए, फॉर सिम्बोलिक, एडमिनिस्ट्रेटिव और ऑपरेशनल रीज़न। ये लाइन याद रखनी है कि मतलब इस, ये ब्रिज किस, क्यों इम्पॉर्टेंट है हमें, इसके लिए क्यों यूपीएससी में पढ़ना है, क्योंकि ये जो ब्रिज है, अब आपको पता है रशिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा है, पर जो ये ब्रिज है जिस पर अटैक हुआ है वो रशिया के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है सिम्बोलिक, एडमिनिस्ट्रेटिव और ऑपरेशनल रीजंस की वजह से। One of the key goal क्या है, one of the key goal of Ukrainian counter offensive was destroy the bridge cutting Russia off from Crimea. It also want to disrupt Russian supply to South Ukraine which is focal area. ये याद रखना है। अब देखो यहाँ पे ये आपको मैप देखने की ज़रूरत है। इसमें क्या है, ये जो ब्रिज है ये अभी हमने देखा कि किससे किससे लिंक कर रही है। यहाँ पे बात हो रही है, ये देखो दिख रहा है, ये इस, यह यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है। अब एक चीज़ देखना है, bridge arch section allow for shipping channel, ये शिपिंग चैनल के लिए इम्पॉर्टेंट है। इधर देखो ब्लैक सी है, ठीक है, और सी ऑफ अजोव है, ओके। और आपको एक चीज़ और देखना है, जो क्रीमिया है उसको अनेक्स किया गया था रशिया के द्वारा 2014 में भी। उसमें फिर बता रहे हैं कि जुलाई 17 जो ये ब्रिज है, रोड ब्रिज टेम्परेरी क्लोज हो गया। Russia says attack carried out by two Ukrainian under water drone. और रशिया की तरफ से ये कहा जा रहा है कि ये जो अटैक है वो दो यूक्रेनियन अंडर वाटर ड्रोन्स ने करे हैं। अब पूरी चीज़ें यहाँ पे हमने देखी, ब्रिज से रिलेटेड देखा कि क्या हुआ। हमें इतना भी नहीं पढ़ना है कि कितना कितनी किलोमीटर दूर है क्या है। जब भी कोई प्लेस आ रहा है न्यूज़ में तो उसके नियर बाई एरिया को हमें जानना है कि ब्लैक सी हो गया, अजोव हो गया, ठीक है, ये सब हमको जानना है। इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। अब ये हम पढ़ेंगे, why is the bridge so important. Bridge क्यों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रशिया के लिए। देखो रशिया के लिए ब्रिज इंपॉर्टेंट है सिंबॉलिक, एडमिनिस्ट्रेटिव और ऑपरेशनल रीजंस की वजह से। When Russian swiftly moved to annex Crimea in 2014 after a pro-Russian elected government in Kiev fell amid West-backed anti-regime protest. मतलब इतना कुछ नहीं आपको जानने की ज़रूरत है, यहाँ से यहाँ तक आपको जानना है जो कि हम ऑलरेडी समरी में देख चुके हैं। और, और क्या देखना है यहाँ पे, आगे आ जाएंगे हम। One of the key goal of counter offensive which began in early June was destroy Mister Putin land bridge according to Western official. ये हो गया। तो मतलब जो समरी में है बस हमको उतना ध्यान देने की ज़रूरत है यहाँ पे, और मैप याद रखने की ज़रूरत है, ठीक है, कि उसके नियर बाई एरियाज़ कौन-कौन से हैं, प्लेसेस कौन-कौन सी हैं। और ये यहाँ पे दो जगह मैंने यहाँ पे स्टार मैंने बनाया है कि ये सिंबॉलिक, एडमिनिस्ट्रेटिव और ऑपरेशनल रीज़न की वजह से इंपॉर्टेंट है। और एक यहाँ पे आपको मैंने बताया वही यहाँ पे और समरी में दोनों में सेम लाइन जो यहाँ से इंपॉर्टेंट निकलती है, और प्लेसेस बहुत ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको इसको पढ़ना ही है। आगे आएंगे हम, does Musk A I X A I have competitive advantage over OpenAI. तो एक्स ए आई की बात अब चल रही है, ठीक है, एक्स ए आई की बात अब चल रही है, इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे हम। एक्स ए आई के बारे में यहाँ देखो, पहले इधर देखेंगे। Last time Elon Musk took A I, one minute, last time Elon Musk took A I safety serious was in 2015। तो ए आई के लिए एक सेफ्टी, अ, के लिए उसके सीरियसनेस जो एलन मस्क ने दिखाई थी वो 2015 में, when he co founded OpenAI, जब उन्होंने ओपन ए आई को मतलब को फाउंडर थे ओपन ए आई के सैम अल-, अल्टमान के साथ, ठीक है, अल्टमैन सेल, अ, ओपन ए आई, और ये उसमें को फाउंडर थे, ठीक है, उन्होंने को फाउंड किया था ओपन ए आई को।
While venture globally took off, Mr. Musk left the founding team early on after a public spat erupted between him and Mr. देखो को फाउंडर थे इसके, ठीक है। तो जब सैम जो यहाँ पे दिखा रहे हैं और इन सैम और एलन मस्क दोनों के बीच में जब डिस्प्यूट हुआ या जब कुछ रीजंस मतलब चीज़ें हुई, तो उसके बाद उन्होंने क्या कर दिया, लेफ़्ट, मतलब लेफ़्ट कर दिया, छोड़ दिया उसको। अब इसमें क्या हो रहा है, to question on how X A I will different from other A I startup, कि कैसे ये क्वेश्चन उठ रहे हैं कि कैसे जो एक्स ए आई है वो डिफरेंट है अदर ए आई स्टार्टअप से, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट स्टार्टअप से। He said from an A I standpoint, a maximally curious A I, one that is trying to understand the universe, is I think going to be pro humanity. मतलब ये अपना बता रहे हैं कि क्यों ये इंपॉर्टेंट है, इनसे क्वेश्चन हुआ तो there would be none of the bias and political correctness that OpenAI and ChatGPT has so often being accused of. तो बोल रहे हैं इसमें किसी तरीके से पॉलिटिकल करेक्टनेस और ये सब चीज़ें बोल रहे हैं। अब यहाँ पे हम इसके बारे में देखेंगे X A I inner circle. Other name of include Manuel Kraus, who also form a DeepMind and Google A I. ठीक है, तो यहाँ पे देखो प्रॉब्लम क्या है ए आई इंडस्ट्री में। Prominent player like OpenAI and Google have some under fire recently over privacy issue. अब देखो ये लाइन याद रखना है यहाँ से, होता नहीं कि क्या प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, देखो हमें एडवांटेज डिसएडवांटेज सारी चीज़ें जाननी है। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, ओपन ए आई और गूगल अभी सम क्या देखा जा रहा है यहाँ पे, privacy issue around the training data as well as A I generator content पे। The Federal Trade Commission has launch an investigation into OpenAI. उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करा है, मतलब क्या किया है, लॉन्च किया है investigation into OpenAI for potential breach of consumer protection law. तो देखो कोई भी चीज़ हो, चाहे कोई प्रोडक्ट हो, चाहे कोई आ, इस तरीके से टेक्नोलॉजी हो, हमेशा ये याद रखना है कि फोकस जो है ये होता है कि किसी भी तरीके से कंज्यूमर प्रोटेक्शन लॉ का उल्लंघन ना हो, यानी कि उसका ब्रीच ना हो, ये याद रखना है। Even as EU AI Act is in the final state of talk. Let, uh, last week Google was hit with lawsuit alleging it stole data from million without their permission. ये बात सच है, ये हम सब ने भी क्या किया है, एक्सपीरियंस किया है कि हम कभी भी अगर कोई भी चीज़ सर्च करते हैं, आप देखो तो उससे रिलेटेड हमारे चाहे इंस्टाग्राम हो, चाहे फेसबुक हो, या चाहे गूगल के ही जो फीड आते रहते हैं उसमें उसी से रिलेटेड चीज़ें दिखाने लगते हैं। ठीक है, तो ये डेटा, ये प्रॉब्लम तो सबने देखी है। तो इसमें यही बताया जा रहा है कि गूगल Was hit by lawsuit alleging to stole data, जो कि हमें भी लगता है ऐसा कि वो डेटा चुराती है मिलियंस विदाउट देयर परमिशन, और उसमें ऐसा परमिशन भी नहीं लेती, why scraping to train their A I modes, A I mode पे डाल के। The solution to A I copyright problem seems, seems in imperceptible yet given that AI model have to be trained on human content to emulate human behavior. तो उस, वो सब यहाँ पे देखने की ज़रूरत है, जो कि यहाँ से ये इम्पोर्टेंट निकल के हमारा आया। नेक्स्ट आ जाएँगे हम, नेक्स्ट देखेंगे हमें और कौन सा पढ़ना है। ये लाइन यहाँ पे देखो, ये आर्टिकल देखो, सुप्रीम कोर्ट अर्जेस, सुप्रीम कोर्ट ने अर्ज किया है कि ट्रांसफ़र करें चीता को अनदर लोकेशन पे। तो ये हमारा इम्पोर्ट एक तरीके से हमको ये भी देखना है, क्योंकि प्रोजेक्ट चीता प्रोजेक्ट जो है उसके तहत इसको, प्रोजेक्ट चीता के तहत इसको लाया गया। नामीबिया से बहुत सारे डेथ हो रही हैं, डाई हो रहे हैं बहुत सारे, तो उस सब के लिए हमें देखना है यहाँ पे। सुप्रीम कोर्ट ने थर्सडे को क्या कहा यूनियन गवर्नमेंट से, that the death of 40% of 20 cheetah brought from South Africa and Namibia, कहाँ पे लाया गया था, कूनो नेशनल पार्क में, within a year does not present a good picture. मतलब आप बताओ यहाँ पे, मतलब ये तो आपको भी तो एकदम अच्छे से रटी गया होगा कि कहाँ लाया गया, कूनो नेशनल पार्क में लाया गया, कहाँ कहाँ से लाया गया, साउथ अफ्रीका एंड नामीबिया से लाया गया। पर प्रॉब्लम क्या हो रही है, किसी ना किसी किन्हीं कारणों की वजह से उनकी डेथ हो रही है। The bench headed by Justice B R Gavai urged the government to move the big cat to more conducive environment. अब आपको पता है इनको बिग कैट कहते हैं, तो ये लाइन भी याद रखनी है, अब वो बिल्ली वाला नहीं समझना है, ठीक है। तो big cat to more conducive environment में उनको क्या कहा जा रहा है कि आप इनको क्या कर दो, मूव करा दो एक मोर कंड्यूसिव इन्वायरमेंट में if required, and not make it as a prestige issue. बोल रहे हैं कि एक प्रेस्टीज इशू के तौर पे ना लें आप इन्हें, मतलब कि आपने पहले से सोच रखा था हम ऐसे करेंगे। जैसे कई बार होता है ना कि हम कोई चीज़ें पहले से अगर बहुत ज़्यादा हाइप कर देते हैं और बता देते हैं तो हम उसको एज अ प्रेस्टीज के तौर पे लेते हैं और नहीं करते हैं कोई भी चीज़। पर अभी रिक्वायरमेंट क्या है कि उसको आप कहीं और लोकेशन पे शिफ्ट कर दें। एट चीता डाइंग, ठीक है, आठ चीता आउट ऑफ ट्वेंटी डेथ हो गई है। Brought here to just one year does not present a good picture, correct है, आठ चीता टोटल ट्वेंटी थे उनमें से हो गई, तो ये एक अच्छी बात नहीं है। Last week alone two dies. You should look at other possibilities like transferring them to other sanctuaries. बोल रहे हैं कि इसको आप ट्रांसफ़र कर दो अदर सेंचुरीज पे, irrespective of which state government is running them. Why are you making this a prestige issue, the court asked to government. बोल रहे हैं कि इसको आप प्रेस्टीज इशू क्यों बना रहे हो, आप इसको ट्रांसफ़र कर दो अदर सेंचुरीज में। एडिशनल सॉलिसिटर जनरल जो है Aishwarya Bhati for centre से death though unfortunate were Expected. She say there were several reason leading to death. तो मतलब बहुत सारे रीजंस आए हैं डेथ के लिए। इसमें बताया जा रहा है द चीता प्रोजेक्ट, ये याद रखना आपको चीता प्रोजेक्ट के बारे में। एक शॉर्ट नोट मैं आज बना दूंगी चीता प्रोजेक्ट, चीता प्रोजेक्ट से रिलेटेड, ठीक है। बहुत बार हमारी न्यूज़ में आ रहा है तो पॉसिबिलिटी है आने की। तो इसमें क्या है कि cheetah project was prestigious and authorities are exploring various option for wellbeing. Cheetah project की बात की जा रही है। The court asked the law officer to file a detail affidavit on circumstances leading to death and posted on the case for further, further hearing of August 1. देखो ये कहा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, बहुत सारे, अ, वेरियस रीजंस दिख रहे हैं चीता की डेथ के लिए, तो आप उसको क्या कर दो, डिटेल एफिडेविट उसका, अ, आपको लगा, अ, मतलब वहाँ पे, अ, बोला गया है कि, अ, फाइल करो एक detail affidavit. On July 14 a male cheetah name Suraj, ये अभी रिसेंट हमने पढ़ा था, सबको याद, जो लोग देखते हैं उनको याद होगा कि हमने रिसेंट पढ़ा था कि चीता जिसका निक नेम सूरज था, मतलब जो चीता है उसका नाम था सूरज, उसको ट्रांसलो-, अ, ट्रांसलोकेट किया गया था फ्रॉम साउथ अफ्रीका, उसकी डेथ हुई है अभी। This took the total number of cheetah death at the park in the Sheopur district since, uh, March to 8. अब इसमें से क्या, कितने हो गए, 8 out of 20। Another male cheetah Tejas की भी डेथ हुई, brought from South Africa in February, died on July 11। तो सूरज चीता मतलब, अ, सूरज और तेजस दो की डेथ हुई, अभी तो रिसेंट में सूरज की हुई। आगे आ जाएंगे हम, और कौन सा हमें पढ़ना है। देखो एक यहाँ है, centre ban export of non basmati white rice to control price rise in India. ये भी हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है कि सेंटर ने क्या किया है, बैन किया है एक्सपोर्ट करने को नॉन बासमती वाइट राइस को, जिससे कि कंट्रोल करा जा सके जो प्राइस राइज है इंडिया में। देखो यहाँ पे कहा जा रहा है यूनियन गवर्नमेंट बैन, बैन किया इन्होंने एक्सपोर्ट करना नॉन बासमती वाइट राइस को थर्सडे को। The directorate general of foreign trade under the union commerce minister. अब ये दो मिनिस्ट्री याद रखनी है आपको कि जो ये बैन लगाया गया है कि नहीं एक्सपोर्ट करेंगे नॉन बासमती को, तो किन्होंने किया है, foreign trade under union commerce ministry ने अनाउंस किया है। Notification that ban would come into effect immediately and exemption would be given only if loading of non-basmati rice on the ship had commenced before the non-profit on the shipping. अब देखो बस आपको यहाँ से क्या याद रखनी है, नॉन बासमती राइस पे रोक लगाया है और किसने लगाया है ये याद रखना। Union food ministry statement said step was taken to ensure adequate availability of non basmati, basmati white rice in domestic market. देखो इंपॉर्टेंट यही है कि यहाँ बोला जा रहा है कि ऐसा क्यों किया गया, जैसे कुछ भी होता है ना तो उसका रीज़न हमें जानना होता है कि ठीक है किया गया पर क्यों किया गया। ये इसलिए किया गया कि जो एडिक्वेट अवेलेबिलिटी है वो कहाँ पे रहे नॉन बासमती वाइट राइस की, डोमेस्टिक मार्केट में, मतलब इंडिया में, and curb the price rise, और जिससे प्राइस राइज जो हुआ है वो भी कम हो पाए और डोमेस्टिक मार्केट में अवेलेबिलिटी अच्छे खासे अमाउंट में होनी चाहिए, जिससे कि प्राइस हाइक भी ना हो और पर्याप्त मात्रा में होनी चाहिए। Non basmati rice was exported under the category, किस कैटेगरी में ये एक्सपोर्ट होती थी? Free with export duty of twenty percent, मतलब एक्सपोर्ट ड्यूटी इस पर कितनी लगती थी? Twenty percent. The retail price have been increase by eleven point five over the year and three percent over the past month, ये भी याद रख। अब देखो सारी चीज़ें नहीं याद रखें रह पाएंगी, ये तो पॉसिबल है क्योंकि इतना भी नहीं होता कि आप लाइन टू लाइन याद रखो। आपको क्या याद रखना है, पहली चीज़ तो क्वेश्चन आएगा तो आपको यही पता है कि हाँ भैया राइस जो है कौन सी राइस को एक्सपोर्ट को बंद कर बैन किया गया है। अब देखो जैसे जो नहीं पढ़ा है ये न्यूज़ वो पक्का बासमती राइस सोचेगा, क्योंकि लोग सोचे ना अच्छे वैरायटी के राइस की बात हो रही है वही नहीं एक्सपोर्ट करने को बोल रहे होंगे। नहीं, यहाँ पे नॉन बासमती वाइट राइस की बात हो रही है, तो नॉन बासमती वाइट राइस को मना किया गया है और इसको अनाउंस किसने किया है? यूनियन कॉमर्स मिनिस्ट्री ने, ये याद रखना आपको। यहाँ से ये याद किया, ये याद किया। तीसरा कि क्यों किया गया, मतलब कुछ भी हो रहा है इसका रीज़न क्या है, इसलिए कि जो नॉन बासमती वाइट राइस है वो डोमेस्टिक मार्केट में क्या हो पाए, अच्छी मात्रा में अवेलेबल हो पाए, इसलिए। Export duty of 20% on the non-basmati white rice was exported last year to lower the price and ensure availability of domestic market. ये हो गया। This sharp increase export can um, ascribe uh, to higher uh, higher international price due to geopolitical scenario, El Nino state uh, sentiments and extreme climate condition in uh, other rice producing countries etc. अब ये लाइन याद रखनी है, इम्पॉर्टेंट है। देखो जो शार्प इंक्रीज देखने को मिल रहा है वो किस वजहों से मिल रहा है, ये रीज़न यहाँ पे दिया गया है। This sharp increase in export, जो एक्सपोर्ट बढ़ा है इतना, can be ascribe to higher international prices due to El Nino sentiment की वजह से, जियोपॉलिटिकल सिनेरियो की वजह से, एक्सट्रीम क्लाइमेट कंडीशन की वजह से ये सब चीज़ें हुई हैं, और in other rice producing countries etcetera. मतलब जो अदर राइस प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ है वहाँ ये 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 चीज़ें देखी गई हैं, उसकी वजह से प्राइस जो है वो इंक्रीज़ हुई है। तो ये यहाँ से आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। ओके, अब नेक्स्ट देखेंगे हम। यहाँ पे एक देखो क्या है, Putin opted Putin opted out not to be jeopardize summit के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। रशियन प्रेसिडेंट जो है व्लादिमीर पुतिन ने डिसाइड किया है, decided against attending an upcoming BRICS summit in जोहान्सबर्ग। अगेंस्ट अटेंडिंग मतलब डिसाइड किया है कि अगेंस्ट है अटेंड करने के लिए अपकमिंग जो ब्रिक्स समिट है, कहाँ पे हो रही है ये? जोहान्सबर्ग में। In person because he did not want to jeopardise, वो नहीं चाहते जियोपार्डाइज होना। He talk a top South African diplomat on Thursday. Mister Putin potential visit has posted a diplomatic dilemma for South Africa ahead of August 22-24 meeting. He is target of an ICC, वो टारगेट हैं आईसीसी के अरेस्ट वार, ठीक है, he is target of an International Criminal Court ICC arrest war, warrant. तो एक तरीके से अरेस्ट वारंट जो है उसका टारगेट है, इसलिए भी वो अवॉइड कर रहे हैं। A provision that South Africa can ICC member would expected to implement if he was to set foot in the country. South Africa had been under heavy international pressure not to host Russian leader. अब देखो, समझ गए आप यहाँ पे बातें क्या हो रही हैं। ब्रिक्स समिट जो जोहान्सबर्ग में हो रहा है उसको जो रशिया है, रशिया के प्रेसिडेंट वो अवॉइड करेंगे क्योंकि ICC International Court of Justice में उनके खिलाफ एक तरीके से उनको he is target of ICC, वो टारगेट है आईसीसी के अरेस्ट वारंट के। ये लाइन याद रखो कि टारगेट है वो आईसीसी के अरेस्ट वारंट के, और इस वजह से वो जो ब्रिक्स की समिट है जोहान्सबर्ग में उसको अटेंड वो नहीं करेंगे। ये लाइन आपको यहाँ पे याद रखनी है। नेक्स्ट आ जाएंगे हम, नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पे देखो एक लाइन याद रखना है, साइंस वाले पेज पे आया है, centre mandated health spending has positive impact. तो जो हेल्थ स्पेंडिंग है उस पर पॉजिटिव इम्पैक्ट देखा गया है। ये लास्ट पेज हो गया हमारा। तो ये था हमारा आज का The Hindu का जो जो हमें यहाँ पे डिस्कस करना था, ठीक है। मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.